डॉक्टर इस्टोल सीजन 2 के एपिसोड्स हिंदी डम में देखने के बाद अब फैंस देखना चाहते हैं सीजन 3 के एपिसोड्स भी हिंदी डम में तो दोस्तो आज इस वीडियो में जानेंगी कि सीजन 3 हिंदी डम में कब रिलीस होगा करणची रोल पर यानि की क्रंची को कब एड़ करेगा सीजन 3 के एपिसोड हिंदी डब में तो दोस्तों यह वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होगा आप सभी के लिए पर सबसे पहले चाप को सब्सक्राइब कर लोगा एक ट्रू एनिमे नवर हो और आपको एनिमे डिलेटेड वीडियो जाहते होंगे पर अफसोस अभेनेवन नहीं है हिंदी डब में तो आप देख नहीं पाए होंगे और दोस्तों आपने सीजन 1 और 2 तो देख लिया तो आप सीजन 1 और 2 के बेसी स्पेसे कितना रेटिंग देना चाहते हो दस में से मुझे पॉमेंट सेक्शन में बता रहा है वेल अब हम बात करते हैं सीजन 3 की तो दोस्तों सीजन 3 में टोटल 22 एपिसोर्स है मतलग कि आपको सीजन 2 के मुकाबले जादा कंटेंट देखने को मिलेगा सीजन 3 में अब देखो जीए नहीं पता है मैं उन्हें बता दो कि डॉक्टर इस्टोन सीजन 4 भी कनफर्म हो चु तो मेरे अकॉर्डिंग आपको दो पार्स में यानि की दो कोड में देखने को मिलेंगे एपिसोर्स मतलब दोस्तों पहले बैच में आपको 11 एपिसोर्स देखने को मिलेंगे और बाकी के 11 एपिसोर्स आपको दूसरे बैच में देखने को मिलेंगे मतलब कि दो वारी एपि पर दोस्तों यहां पर एक ट्विस्ट है ट्विस्ट यह है कि अगर क्रंची रोल इंडिया इसे घीचना चाहे मतलब कि चाहे की फैंस बने रहे उनके प्लैटफॉर्म के साथ और जादा दिनों के लिए तो वो डॉक्टर इस्टोल सींतरी के एपिसोड सेप्टेंबर में रिलीज नहीं करेंगे वो इसे अक्टूबर और नमंबर में लेकर जाएंगे अब देखो मैं जानता हूँ आप एक सवाल पूछना चाहते होंगे कि फैट प्रोलिस के सभी एपिसोड एक साथ एड नहीं हो सकते क्रंची रोल इंडिया पर हिंदी डब में इस टोन दा फाइनल सीजन सीजन नमबर 4 कब रिलीज होगा हिंदी डब में कब आएगा अगर आपको इसके रिलेटेट वीडियो चाहिए तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता देना सकता हूँ जो जो डेर्स मैंने आपको बताए उनी डेर्स को एपिसोड आएंगे और आप इसे कंफर्म मान सकते हो और दोस्तों इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना अगर आपने फैक्टॉलिस को फॉलो नहीं किया इस्टाग्राम पर क्योंकि वहाँ पर भी आप मेरे से बाचीत कर सकते हो और इस वीडियो को जादर सी जादर लाइक करो शेयर करो जैसे कि मैंने बोला और चाहल को सबस्ट्राइब करो और देखते रो फैक्ट आरे